कटहल के वृक्ष झारखंड के सभी क्षेत्रों में बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। यहाँ विभिन्न प्रजाति के कटहल देखने को मिलते हैं। कुछ गोल आकार के तो कुछ अंडाकार तो कुछ बृहद आकार के कटहल। नगड़ी क्षेत्र के वरिष्ठ पत्रकार एवं इतिहासकार केशव कुमार भगत बताते हैं कि कटहल एक गुणकारी फल है।
ये है इसमें खाने से मोटापा कम होती है और सबसे बड़ा बड़ी बात यह इसमें पका हुआ कटहल का जो छिलका होता है, गाँव देहात में जाकर घर घर में देखिएगा कि चिपका हुआ रहता है। यह मान्यता है, ऐसी मान्यता है कि इसके चिपकाने से सांप नहीं आता है।
जून और जुलाई के माह में झारखंड के जिस क्षेत्र में आप जाइए, वहाँ आप कटहल से लदे वृक्ष देख सकते हैं। भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य केदार महतो का मानना है कि कटहल व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी काफ़ी लाभकारी है, क्योंकि इसकी पैदावार तो लंबे समय तक होती है, इसका इस्तेमाल भी हर तरह से होता है।
हमारे राज्य में इसका बहुत ही सुंदर ढंग से उपयोग भी होता है। किसान को तो मैं कहना चाहूँगा कि कटहल का जो खेती पेड़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा लगाएँ ताकि हम कटहल का बिज़नेस भी कर सकें।
इतना ही नहीं, कटहल के कई औषधीय गुण भी हैं। ये हृदय को स्वस्थ रखने में मददगार है, साथ ही यह मधुमेह, अनीमिया से बचाव, प्रतिरक्षा प्रणाली के विकास और हड्डियों को स्वस्थ रखने में भी लाभकारी है।
डिस्ट्रिक्ट में हर जिला में हर गाँव में कटहल का पेड़ जो है ना सबके घर में मिलेगा आँगन में मिलेगा। और ये खाने के लिए बहुत अच्छा पौष्टिक आहार है।
कुदरत ने झारखंड को कई खूबसूरत तोहफों से नवाजा है और कटहल भी उन्हीं में से एक है। विश्व में बहुत कम ही ऐसे फल होंगे जो आकार और वजन में झारखंड के कटहल के बराबरी कर सकते हैं। शायद यही कारण है कि कटहल को झारखंड का राजकीय फल माना जाता है। दूरदर्शन समाचार के लिए रांची से प्रताप की रिपोर्ट।